गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome in Jagriti online classes. तो अपना जो topic S N one S N two complete किया था उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस दस एक मैंने करवा दी थी। दस केमिकल रिएक्शंस के बाद में अपन वापस एक बार S N one S N two के मैकेनिज्म पे जो क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन अपन प्रैक्टिस करते हैं एक दो, ताकि आपको आइडिया लगे किस टाइप से S N one S N two पे क्वेश्चन बनेगा और कैसे अपन को सॉल्व करना है। तो यहाँ S N one S N two से रिलेटेड एक क्वेश्चन मैं लिखूंगा जिसको अपन को सॉल्व करने का ट्राई करेंगे। देखो क्वेश्चन ये है, arrange the isomer of, arrange the isomer of, isomer of C four H nine B R, C four H nine B R with increasing, increasing the reactivity against S N one reaction, against S N one reaction. S N one reaction के अगेंस्ट में आपको रिएक्टिविटी ऑर्डर अरेंज करना है और किसका करना है यहाँ पे, isomers of C four H nine B R. पहले तो मैं आइसोमर बनाऊंगा, फिर आपको बताऊंगा कैसे इसका ऑर्डर अरेंज करना है। तो आइसोमर बनाते हैं अपन, अलग-अलग आइसोमर्स बनते हैं, C H three, C H two, C H two, C H two और बी आर। ये फर्स्ट आइसोमर। सेकंड जो है वो कौन सा है, C H three, C H, C H three, C H two और बी आर, ये सेकंड आइसोमर। थर्ड जो अपने बनेगा C H three, C H two, C H, C H three और बी आर, और लास्ट जो है फोर्थ आइसोमर हो जाएगा C H three, C, C H three, C H three और बी आर। ये चार आइसोमर अपने बने हुए हैं और चारों आइसोमर्स को आपको अरेंज करना है with increasing their, uh, reactivity against S N one reactions. और एस एन वन में मैंने रिएक्टिविटी ऑर्डर आपको याद, देखो याद होगा, थ्री डिग्री सबसे ज़्यादा, टू डिग्री फिर टू डिग्री के बाद में कौन सा नंबर आएगा अपना, वन डिग्री, और वन डिग्री के बाद में आ जाता है ज़ीरो डिग्री या मिथाइल हैलाइड। ये आना चाहिए ऑर्डर अपना। तो थ्री डिग्री इसमें से कौन सा लग रहा है आपको, ये वाला लग रहा है, तो इसकी रिएक्टिविटी इंक्रीजिंग ऑर्डर में करना। अब इंक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब पहले लो, फिर हाई, फिर उससे हाई और उससे भी हाई। तो इन सब में जो वन डिग्री, वन डिग्री वाला कैटायन है वो कौन सा वाला है, वन डिग्री ये वाला है यहाँ पे फर्स्ट वाला। तो अपन पहले इसको लिखेंगे C H three, C H two, C H two, C H two और बी आर, ये वन डिग्री वाला। वन डिग्री के बाद में वन डिग्री ब्रांच वाला लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि ये भी वन डिग्री है, बी आर से अटैच कार्बन अगर आगे एक कार्बन से कनेक्ट है, सिंगल कार्बन से, तो इसको अपन क्या बोलेंगे, वन डिग्री। लेकिन वन डिग्री में ब्रांच है, जब जब ब्रांचिंग ज़्यादा होती है उनकी रिएक्टिविटी क्या होती जाती है, बढ़ती जाएगी। तो यहाँ पे ब्रांच के कारण इसकी रिएक्टिविटी क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ अपन कह रहे हैं कि ये वन डिग्री अनब्रांच वाला है, इस पे इजीली रिएक्शंस एस एन वन नहीं होगी। एस एन वन इसका कैटायन जो है, अगर अपन बोलें ये बॉन्ड अगर टूटता है और ये कैटायन बनता है तो इस कैटायन की स्टेबिलिटी और भी ज़्यादा होगी इसके कैटायन से, तो इससे ज़्यादा रिएक्टिव हो जाएगा ये ब्रांच वाला वन डिग्री हैलाइड, क्योंकि ये ज़्यादा स्टेबल बनेगा कैटायन। सॉरी कैटायन नहीं लिखना अपन को, ये रिएक्टिविटी लिखा नहीं है। और इसके बाद आ जाएगा टू डिग्री का नंबर, क्योंकि टू डिग्री की रिएक्टिविटी उससे ज़्यादा, वन डिग्री से ज़्यादा किसकी रिएक्टिविटी है, टू डिग्री, और टू डिग्री अपने पास ये रहा। फिर ये आ जाएगा C H three, C H two, C H, C H three और बी आर, और उससे भी ज़्यादा, उससे भी ज़्यादा रिएक्टिविटी जो आएगी वो लास्ट की है फोर थ्री डिग्री की, और थ्री डिग्री का स्ट्रक्चर अपन ने ऐसे बनाया। तो ये रिएक्टिविटी है अगेंस्ट आपने कौन सा ऑर्डर देखना है यहाँ पे, एस एन वन के अगेंस्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर की रिएक्टिविटी। यही अगर आपको पूछे एस एन टू के अगेंस्ट में डिक्रीजिंग ऑर्डर तो उल्टा हो जाएगा, उसमें सबसे कम रिएक्टिविटी वो आएगी वो थ्री डिग्री की, फिर उससे कम, उससे कम जो रिएक्टिविटी आएगी आपके टू डिग्री, और टू डिग्री के बाद में ब्रांच वाली, और उससे भी ज़्यादा रिएक्टिविटी हो जाएगी आपनी कौन सी, ये वाला वन डिग्री। तो आपको ये ध्यान रखना दोनों ऑर्डर एक दूसरे के उल्टा चलेगा। अगर एस एन वन में ऐसा इसका इंक्रीजिंग ऑर्डर है तो एस एन टू में ये इसका डिक्रीजिंग ऑर्डर होगा, ठीक है ना। तो इस टाइप से क्वेश्चन बनेगा एस एन वन और एस एन टू के अगेंस्ट। अब आपको पूछेंगे, एक क्वेश्चन ये है Which halide is more reactive against S N one reactions, question देते हैं आपको नेक्स्ट पेज पे। क्वेश्चन है which halide, halide is reactive against S N one reaction. S N one के रिएक्शन में कौन सा हैलाइड ज़्यादा रिएक्टिव होगा? ऑप्शन देंगे आपको, ए ऑप्शन दे दिया benzyl chloride C H two C L, B option दे दिया अपने पास विनाइल वाला, सॉरी विनाइल क्या, एलाइल वाला, और सी ऑप्शन दे दिया थ्री डिग्री वाला। ये अपने पास ऑप्शन दे रखे हैं और इसी में आपको क्या बताना है, एस एन वन के अगेंस्ट कौन ज़्यादा रिएक्टिव होगा और कौन कम रिएक्टिव होगा। तो यहाँ अगर अपन बात करेंगे तो इसमें इनका एस एन वन में मैंने क्या बोला था कि इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बनता है, तो आपको कार्बोकैटायन बना के देखो कि इसका कार्बोकैटायन कौन सा है, इसका कौन सा और इसका कौन सा है। तो अगर अपन इनके कार्बोकैटायन बनाएं तो ये इस टाइप का कार्बोकैटायन बनेगा, C H three C C H three और ये पॉजिटिव चार्ज। इसका कार्बोकैटायन बनाएं तो इस टाइप से बनेगा सी एच टू कार्बोकैटायन, और इसका कार्बोकैटायन बनाएं तो इस टाइप से बनेगा सी एच टू कार्बोकैटायन। अब इन तीनों कार्बोकैटायन में से स्टेबिलिटी किसकी ज़्यादा है ये भी देखो। तो अपन कहते हैं सबसे ज़्यादा बेंजाइल वाले की होगी। क्यों होगी? इसका रीज़न है पॉजिटिव सिंगल डबल। जब ये अल्टरनेट कंडीशन आपको मिलती है तो उसमें रेजोनेंस होता है और रेजोनेंस जिसमें होता है उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। तो पॉजिटिव सिंगल डबल, तो ये पॉजिटिव यहाँ शिफ्ट होगा, फिर पॉजिटिव नीचे शिफ्ट होगा, फिर पॉजिटिव यहाँ शिफ्ट होगा। कुल मिला के ये पॉजिटिव रिंग के अंदर घूमता रहेगा और रेजोनेंस स्ट्रक्चर शो करेगा और इसमें टोटल स्ट्रक्चर बनेंगे आपके फाइव। फर्स्ट में तो ये यहाँ आएगा, फर्स्ट तो यही है, सेकंड में ये यहाँ आएगा, तीन बनेंगे इसके इंटरमीडिएट, थर्ड में यहाँ आएगा, फोर्थ में यहाँ आएगा और फिफ्थ में वापस ये अपने घर पे आ जाएगा। लेकिन इसमें दो ही इसके बनेंगे, फर्स्ट पॉजिटिव यहाँ आएगा या फिर वहाँ जा सकता है, और इसमें बनेंगे ही नहीं। तो जिसमें रेजोनेंस ज़्यादा होता है उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है। तो सबसे ज़्यादा जो रिएक्टिव है वो होगा ए, फिर होगा बी और फिर क्या होगा सी। तो रिएक्टिविटी ऑर्डर अगर अरेंज करना है तो सी की रिएक्टिविटी सबसे कम, फिर बी की रिएक्टिविटी और उससे भी ज़्यादा है ए की रिएक्टिविटी। ये इसका रिएक्टिविटी ऑर्डर है, सी फिर बी फिर ए, ये रिएक्टिविटी ऑर्डर है। किन का ऑर्डर है? ये इनका रिएक्टेंट का। अगर आपको कौन सी रिएक्शंस करनी है यहाँ पे एस एन वन रिएक्शंस करनी है, उसके अगेंस्ट में किसका रिएक्टिविटी ज़्यादा होगा, तो अपन कहते हैं ए की रिएक्टिविटी क्या होगी इसमें ज़्यादा होगी। इसके अलावा एक क्वेश्चन और देते हैं ताकि हर एक तरह का क्वेश्चन आपके दिमाग में आ जाए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में अपन ये ट्राई करेंगे कि कोई भी हो, क्वेश्चन है arrange these halide with increasing, increasing reactivity VT against SN2। अब SN2, SN1 कोई भी आए तो कैसे सॉल्व करना है। अपने पास ये हैलाइड दे रखे हैं C H three B R A option, B दे दिया है C H three C L, C दे दिया है सी एच थ्री एफ और डी दे दिया है सी एच थ्री आई। अब चार हैलाइड दिए हैं लेकिन चारों के अंदर अपन कहते हैं मिथाइल ग्रुप तो सब में कॉमन है, बी आर सी एल एफ और आई ये चीज़ें अलग-अलग हैं। तो अब यहाँ पर अपन कैसे इंक्रीजिंग ऑर्डर में इनको अरेंज करेंगे, एस एन टू के अगेंस्ट में करना है और एस एन टू के अगेंस्ट में अगर इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है तो आपको ये देखना है कोई भी रिएक्शन हो, चाहे एस एन वन हो चाहे एस एन टू हो, बॉन्ड ब्रेक होना चाहिए। अगर बॉन्ड पुराना नहीं टूटा या कार्बन हेलोजन का बॉन्ड अगर नहीं ब्रेक हुआ तो रिएक्टिविटी स्लो हो जाएगी। तो यहाँ अपन कहते हैं सी और एफ का बॉन्ड बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये तोड़ना मुश्किल है, लेकिन सी एच थ्री और आई का जो बॉन्ड है ये इजीली टूट जाएगा, ब्रेक डाउन हो जाएगा। तो अपन कहते हैं सबसे कम रिएक्टिविटी होगी सी की, ये सी है यहाँ पे, सी सबसे कम है। सी के बाद में अपना बारी आएगा बी का, बी के बाद में ए का और ए के बाद में आएगा डी का। ये इनका ऑर्डर है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये इनका ऑर्डर है। रिएक्टिविटी चाहे एस एन वन पूछो चाहे एस एन टू, सब में एक ही ऑप्शन ध्यान रखना, बॉन्ड ब्रेक कौन सा इजीली हो रहा है। अब चाहे बी आर आए, सी एल आए, एफ आए, आई आई, एफ का बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है और वीकर बॉन्ड कौन सा है, सी एच थ्री और आई का। तो अपन कहते हैं इनकी रिएक्टिविटी भी इसकी ज़्यादा होगी, लेकिन उसकी रिएक्टिविटी एफ वाले की क्या होगी, कम होगी। तो ये अपन ने S N one S N two से रिगार्डिंग क्वेश्चन जो बने वो बता दिए, ताकि अगर कोई आपको क्वेश्चन मिल जाए तो किसी टाइप से आपको सॉल्व करने का तरीका है वो बता दिया है आपको। अब नेक्स्ट जो ऑप्शन लेते हैं S N one S N two ख़त्म होने के बाद में, और उसकी दस रिएक्शनें मैंने करवा दी आपको, जिसमें कैसे हेलो एल्केन से अपन क्या प्रोडक्ट बनता है वो चीज़ें अपन ने बताई। अब, अब अगला जो टॉपिक करेंगे अपन एलिमिनेशन रिएक्शंस, ये थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सेकंड टॉपिक बी पार्ट इसका एलिमिनेशन। एलिमिनेशन एलिमिनेशन वर्ड का मतलब होता है एक मॉलिक्यूल में से कोई छोटा मॉलिक्यूल अगर एलिमिनेट होता है तो उसको अपन क्या बोलते हैं, एलिमिनेशन रिएक्शंस। और एलिमिनेशन कैसे होता है एल्काइल हैलाइड में, ये रिएक्शंस अपन करके बताएँगे। तो एलिमिनेशन में अपन एक एग्जांपल देते हैं, C H three, C H two और एक्स, एक्स का मतलब हेलोजन। तो इसकी रिएक्शन अगर एल्कोहलिक के ओ एच के साथ, किसके साथ कराएँगे, एल्कोहलिक। वर्ड याद रखना, एक्वस में तो मैंने कहा था ओ एच सी एल हटके ओ एच आ गया था, लेकिन एल्कोहलिक लिया, एल्कोहल के साथ इथेनॉल के साथ के ओ एच मिक्स किया है, तो ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शंस मतलब एलिमिनेशन रिएक्शंस को शो करेगा। और अपन को मालूम है यहाँ एक्स माइनस है और ये प्लस है, के प्लस है और ओ एच माइनस है, तो पहले तो यही बाहर निकल जाएगा। अब ये ओ एच क्या करेगा, अल्फा में से, ये अल्फा कार्बन है, ये बीटा कार्बन है, बीटा में से एक एच को एलिमिनेट करेगा, यहाँ से एच रिमूव हो जाएगा, वहाँ से एक्स, तो एक ही मॉलिक्यूल में से एच और एक्स रिमूव हो जाएँगे, बनेगा क्या, C H two double bond C H two plus K X plus H two O, ये बन जाएगा। ये एलिमिनेशन रिएक्शंस में एल्कीन बनती है और ये एल्कीन इस टाइप से एल्कोहलिक के ओ एच, याद यही रखना है, एल्कोहलिक के ओ एच में ये एलिमिनेशन रिएक्शन शो करता है, लेकिन एक्वस के ओ एच में एलिमिनेशन रिएक्शन शो नहीं करेगा। और यहाँ अपन अगर मान लो ये बात करें C H three C H C L और सी एच थ्री प्लस इसकी रिएक्शन एल्कोहलिक के ओ एच के साथ, ए एल सी एल्कोहलिक। अब यहाँ पर क्या रिमूव हो जाएगा, देखो के हटाएगा यहाँ से किसको, सी एल को, अल्फा कार्बन से। सी एल से अटैच जो फर्स्ट कार्बन है उसको अल्फा, और इसके पड़ोसी जो है उसको बीटा मानेंगे। यहाँ बीटा एक ही था लेकिन यहाँ बीटा दो है, तो दोनों इक्वल है, दोनों सेम है, तो कहीं से भी आप एच को हटा सकते हो, या तो इधर से हटाओ या उधर से, कहीं से भी एक एच को। तो क्या बन जाएगा, C H two double bond C H C H three plus K C L plus H two O. ये जो बनेगा इसका नाम अपन रखेंगे प्रोपीन। ईन आया इसका मतलब डबल बॉन्ड, और इसका नाम है इथीन। इथीन और प्रोपीन जो बना है डबल बॉन्ड के कारण बना है। यहाँ एक और ऑप्शन अपन बताएँगे, जब अपन कहते हैं इक्वल नहीं है, दोनों तरफ कार्बन इक्वल नहीं है हेलोजन के, तब आपको कैसे रिएक्शंस में प्रोडक्ट बनाना है। तो ये अपन एक ऑप्शन ले भी ले लेते हैं, यहाँ सी एल ले लिया, फिर सी एच टू और सी एच थ्री, और फिर यहाँ इसकी रिएक्शन के ओ एच, लेकिन के ओ एच कौन सा लेना है, एल्कोहलिक, के प्लस का ओ एच माइनस का, सी एल से अटैच अल्फा, बीटा दो है। अब बीटा में दोनों में अलग अलग ऑप्शन बन रहा है। अगर यहाँ से एच निकला और सी एल यहाँ से निकला तो डबल बॉन्ड यहाँ इन दोनों के बीच आएगा, लेकिन यहाँ से सी एल और वहाँ से एच निकला तो डबल बॉन्ड इन दोनों के बीच आएगा। तो कहाँ से एच निकालें, तो अपन दोनों एक बार बना देते हैं, बीच वाले से निकालते हैं पहले, C H three C H double bond C H और C H three plus K C L plus H two O, और एक एल्किन ये बनेगी C H two double bond C H C H two और C H three plus K C L plus H two. कहने का मतलब ब्यूट टू इन बनी और एक बनेगा ब्यूट वन इन, तो ये ब्यूट टू इन और ये लगभग 80% ये बनेगा 80% और 20% आपके ये वाली चीज़ बन जाएगी। तो कहने का रीज़न क्या है, 20 और 80 का रेशियो क्यों आया, तो यहाँ अपन एक रूल बताएँगे, सेजेफ रूल, और इसके अलावा उस एल्किन की स्टेबिलिटी ज़्यादा होती है जिसमें डबल बॉन्ड से अटैच एल्काइल ग्रुप ज़्यादा हो। तो समझाने के लिए मैं इसमें बता रहा हूँ, देखो यहाँ मैंने डबल बॉन्ड के दोनों तरफ देखा कितने एल्काइल ग्रुप आ रहे हैं? दो एल्काइल ग्रुप, और उस पर हाइड्रोजन कितने लगे हुए हैं? थ्री प्लस थ्री कितने हाइड्रोजन है? सिक्स हाइड्रोजन लगे हुए हैं डबल बॉन्ड से अटैच कार्बन के हाइड्रोजन। लेकिन यहाँ वाला जब डबल बॉन्ड लेते हैं अपन, तो यहाँ इससे अटैच एक ही कार्बन है और एक कार्बन में यहाँ इससे कनेक्ट हाइड्रोजन कितने हैं? दो हाइड्रोजन। जिसमें जितने अल्फा हाइड्रोजन होते हैं डबल बॉन्ड से कनेक्ट, उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज़्यादा होती है। ये सेटजेफ ने बताया था। सेटजेफ के रूल अपन लिखवाते हैं इसके आगे। सेटजेफ रूल क्या है वो समझा देते हैं। सेटजेफ रूल, सेटजेफ रूल, तो ये सेटजेफ रूल कैसा अपन को ध्यान रखना है। After the dehydrohalogenation, after dehydrohalogenation, if more than, if more than one kind of, of alkene are receive, receive then, then the alkene is received, received in greater quantity, in greater quantity which have maximum, maximum alkyl group, alkyl group attached to double bond, double bond. तो मैक्सिमम एल्काइल ग्रुप अगर अटैच रहते हैं डबल बॉन्ड से, उस वो वाली एल्कीन ज़्यादा बनेगी। वापस सुन लो, after the dehydrohalogenation, dehydro का मतलब हाइड्रोजन और हेलोजन को रिमूव किया, मोर देन वन काइंड, दो टाइप की बन रही है, alkene is received, then the alkene is which is received in greater quantity which have maximum alkyl group attached to the double bond. यहाँ डबल बॉन्ड से अटैच दो एल्काइल ग्रुप है, जबकि यहाँ डबल बॉन्ड से अटैच एक ही एल्काइल ग्रुप है। और मैक्सिमम एल्काइल ग्रुप कौन से वाले में हुआ? ऊपर वाले में, मतलब ब्यूट टू इन में ज़्यादा हुआ तो अपन कहते हैं 80% वही प्रोडक्ट बनेगा जिसमें डबल बॉन्ड से कनेक्टेड ग्रुप ज़्यादा है, वो वाली एल्कीन ज़्यादा बनेगी। ये है सेटजेफ का रूल और ये रूल इम्पोर्टेंट है। इस पे बेस्ड जो क्वेश्चन है वो अपन ने बता दिया किस टाइप से इस पे रिएक्शंस पे क्वेश्चन बनेगा। What is the Saytzeff rule, give the example. तो आपको सेटजेफ रूल लिखना है और उसका एक एग्जाम्पल आपको बताना है। तो आज की क्लास में अपन ये फिनिश करते हैं यहीं पे टॉपिक। नेक्स्ट क्लास में अपन नेक्स्ट रिएक्शंस बताएंगे। तो जो मेन मेन टॉपिक थे वहाँ अपन ने इम्पोर्टेंट भी लगाओ और साथ साथ में नोट भी करो, ताकि आपको अगर जितनी बार ज़्यादा लिखने की प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपको क्या हो जाएगा, यहाँ पे रिएक्शंस लर्न हो जाएगी और कभी भी कोई exam में आपको प्रॉब्लम्स या डाउट नहीं आएगा। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न वर्क करना है, रिटर्न लिख लिख के लर्न करना है, क्योंकि बहुत सारी रिएक्शन अभी तो अपन ने स्टार्ट किया चैप्टर, बहुत सारी रिएक्शन आएगी जिसमें आपको ये सारी रिएक्शनें लिखनी है, रिवाइज करनी है, सारा काम करना है। तो अभी से लिखने की प्रैक्टिस स्टार्ट करो। बिना देखे रिएक्शन अगर लिखना स्टार्ट कर दिया आपने तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिएक्शंस लर्न होगी और वो लर्न होगी तो उसका आपको फ़ायदा आगे exam में मिलेगा। Thank you for joining this class. Okay बच्चों।